Hello and welcome friends, Libra Office Writer सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Libra Office Writer की है यहाँ पर देख सकते हैं ये computer लिखा हुआ है, अब इसमें change case कहा होता है कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि इस Microsoft Word में तो ठीक है, Home Tab में हमें change case command मिल जाता है यहाँ पर कहा मिलेगा, तो यहाँ पर आपको ये मिलेगा format menu में, तो यहाँ पर format पर क्लिक कीज़ें और जैसे text पर जाएंगे तो इसमें आपको दिखाए पड़ेगा change case, देखिए ये upper case है, फिर ये lower case है, यहाँ पर cycle case है, ठीक है और shift के साथ F3 प्रेस करेंगे तो cycle case हैगा, तो ये cycle case क्या होता है, ये दिखाते है, इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखिए, ये cycle case है, ठीक है तो ये जो है format menu पर जाएंगे, और यहाँ से text पर जाएंगे, तो ही आपको ये दिखाई पड़ेगा, और अलग-अलग का अपना काम है, जैसे माली जी ये upper case कर देंगे, तो पूरा upper हो जाएगा, ठीक है इसी तरह से फिर चलता हूँ, और यहाँ पर देख सकते हैं, ये कर दिया हमने lower case, तो सब small letter हो जाता है, ठीक है और फिर अगर बात करें कि, ये दिखिए, ये दिया हुआ है cycle case, तो अगर cycle case कर देंगे, तो पहला अक्षर capital रहेगा, बाकी सब small रहेगा, ठीक है इसी तरह से फिर आते हैं, और यहाँ पर देख सकते हैं, sentence case दिया हुआ है, तो cycle case आपको ms word में नहीं मिलेगा, यहाँ पर मिलता है, तो sentence case भी same ही काम करेगा और यहाँ पर आते हैं, तो यह देखिए, यह फिर आगए, और अब capitalize each word, तो हर एक शब्द का पहला अक्षर capital हो जाएगा, जैसे computer लिखा हुआ है, और यहाँ पर मैं अगर science लिख देता हूँ, तो science का भी s capital हो जाएगा, अगर मैं small लिखता हूँ, तो यहाँ पर यह दिया हुआ है, तो इस पर अगर click कर देता हूँ, तो देखिए, यह इसको capital कर देगा, यह देख सकते हैं, यहाँ पर capital हो गया है, ठीक है, तो I hope कि यह बात समझ में आ रही होगी, इसका मतलब यह है कि capitalize every word, तो हर एक word को capital कर देगा, और फिर यहाँ पर बात कर लेता है, total case की, तो total case पर जैसे ही आप जाएंगे, तो पहला अक्षर small हो जाता है, इन दोनों को selection में लेता हूँ, और फिर total case पर चलता हूँ, तो यह देख सकते हैं, यहाँ पर, यह small हो जाएगा, यह देखिए, computer पर पहले total case अप्लाई हुआ था, अब देखिए, इस पर apply हो गया, इस पर से हट गया, दुबारा क्लिक कर देने से हट जाता है, कहने का यह मतलब है, ठीक है, तो यह कुछ इस तरीके से लिखा होता है, अगर मैं दोनों को साथ में select करूँगा, तो दोनों ही जो है, total case, दोनों ही पर apply हो जाएगा, कुछ इस तरीके से देखिए, दोनों ही प apply हो गया, तो एक साथ select करना होगा, नहीं तो दुबारा क्लिक करने पर वो effect हट जाता है, तो यह बात समझ में होगी कि यह कैसे हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर format पर फिर एक बार चलते हैं, एक बार इसको वापिस से मैं क्या करता हूँ, capitalize every word कर देता हूँ, तो हर word का पहला letter capital हो जाएगा, यह देख सकते हैं, ठीक है, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो इसे share करें, thank you for watching this video.